तो बच्चों, आपने समांतर श्रेणी तो पढ़ा ही है। इसके बाद हम देखेंगे कि जब एक संख्या में एक निश्चित संख्या का गुणा कर लेने के बाद में संख्याएं प्राप्त होती जाती है, या फिर एक संख्या में आप निश्चित संख्या का गुणा करते जाएंगे तो पद आपको प्राप्त होते जाएंगे, इसे हम गुणोत्तर श्रेणी कहते हैं। यह श्रेणी कुछ इस प्रकार की होती है, यदि प्रथम पद ए हो और एक निश्चित संख्या जिससे हम गुणा कर रहे हैं वो आर हो, तो श्रेणी होती है A, A R, A R square, A R cube and so on. तो इस पूरे अध्याय में हम गुणोत्तर श्रेणी पढ़ेंगे, गुणोत्तर श्रेणी का योगफल, गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल, दो अलग-अलग स्थितियां, और फिर अंत में हम देखेंगे कि अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल किस प्रकार ज्ञात किया जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण अवधारणाएं और फिर इसके बाद हम प्रश्नों को देखेंगे।
गुणोत्तर श्रेणी का nवां पद, nth term of a GP. किसी गुणोत्तर श्रेणी के nवें पद को उस श्रेणी का व्यापक पद या जनरल टर्म कहते हैं। इसे भी टी एन से प्रदर्शित करते हैं। माना कि गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा पदानुपात स्मॉल आर है, तब हमें जो गुणोत्तर श्रेणी मिलेगी वह होगा A, A R, A R square, A R cube and so on. तो इस तरीके से इसका जो प्रथम पद है ये ए है, इसे हम लिख सकते हैं ए आर का पावर जीरो या फिर ए आर का पावर वन माइनस वन। दूसरे पद को लिख सकते हैं A R equal to A R का पावर वन और इसे लिखा जा सकता है इक्वल टू ए आर का पावर टू माइनस वन। तीसरा पद है ए आर का पावर टू, इसे लिखा जा सकता है ए आर का पावर थ्री माइनस वन। चौथे पद को लिखा जा सकता है, चौथा पद है ए आर का power three equal to A R का पावर फोर माइनस वन। तो इस तरीके से हम आगे भी पदों को लिख सकते हैं। तो इससे यह स्पष्ट है कि प्रत्येक पद में ए से गुणा किया गया है और उसमें आर का घात श्रेणी में पद की संख्या से एक कम है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि गुणोत्तर श्रेणी का nवां पद इक्वल टू ए आर का पावर एन माइनस वन। तो चलिए इससे संबंधित कुछ प्रश्न देखते हैं।
तो पहला प्रश्न है कि श्रेणी चार, आठ, सोलह इस तरीके से और भी पद हैं, इसका नौवां पद ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसे हम हल करते हैं। गुणोत्तर श्रेणी जो दिया गया है, तो यहाँ से इसका जो प्रथम पद है इसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं। तो हम लिखेंगे ए इक्वल टू फोर और पदानुपात या सार्वानुपात अर्थात दो क्रमागत पदों का जो अनुपात है उसे हम पदानुपात कहते हैं, आर से प्रदर्शित करते हैं। तो आप दूसरा पद को पहले पद से भाग दे सकते हैं या फिर तीसरे पद को दूसरे पद से भाग दे सकते हैं। इस तरीके से दो, किसी भी दो क्रमागत पदों को लिया जा सकता है। तो यहाँ पर आर का मान आ रहा है दो और हमें कहा गया है कि नौवां पद ज्ञात कीजिए। तो आपने ये पढ़ा है कि गुणोत्तर श्रेणी का व्यापक पद, इसे हम टी एन से प्रदर्शित करते हैं, ये होता है ए आर का पावर एन माइनस वन। जो जिस क्रमांक का आपको पद चाहिए एन के स्थान पर रख दीजिए। तो एन बराबर हम जब नौ रखेंगे तो हमें नौवां पद प्राप्त होगा। तो इस तरीके से मिलेगा T nine equal to A R का पावर नाइन माइनस वन। तो ए आर का पावर एट, ए का जो मान है ये चार है, आर का जो मान है ये दो है, तो दो का घात यहाँ पर आठ। तो ये इसको दो का घात दो लिख सकते हैं और ये दो का घात आठ है, तो कुल मिलाकर के दो का घात दस, और जो दो का घात दस होता है ये एक हज़ार चौबीस होता है। दूसरा प्रश्न, श्रेणी एक बटे बत्तीस, एक बटे सोलह, एक बटे चार इत्यादि पद हैं, इसका दसवां पद ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि जो गुणोत्तर श्रेणी दी गई है इसका पहला पद एक बटे बत्तीस है और आर का मान निकालने के लिए हम दूसरे पद में, तो ये एक बटे सोलह है, पहले पद का भाग कर देते हैं। तो इस तरीके से आप इसे लिख सकते हैं एक बटे सोलह और गुणा करके इसको विपरीत क्रम में लिख दीजिए, अंश को हर में और हर को अंश में। तो इस तरीके से आपको आर का मान मिल रहा है दो। कहा गया है दसवां पद ज्ञात कीजिए, तो हम लिखेंगे T N equal to A into R का पावर एन माइनस वन से दसवां पद, तो हम लिखेंगे टी टेन ए आर का पावर टेन माइनस वन करेंगे तो मिल जाएगा नाइन। तो ए आर का पावर नाइन हमें निकालना है। ए का मान है एक बटे बत्तीस, आर का मान है दो और इसका घात है नौ। तो इसे जब हल करेंगे, ये बत्तीस जो है दो का घात पाँच है, हल करेंगे तो मिल जाएगा दो का घात चार और इसे सरल करेंगे तो मिल जाएगा सोलह। तो हमारा तीसरा प्रश्न है, इसमें भी गुणोत्तर श्रेणी दी गई है, वर्गमूल तीन, एक बटे वर्गमूल तीन, एक बटे तीन वर्गमूल तीन, इस तरीके से पद हैं और इसका हमें एनवा पद ज्ञात करना है। तो चलिए इसका हम हल लिखते हैं। प्रथम पद वर्गमूल तीन है, इसके बाद पदानुपात लेने के लिए दूसरे पद में हम पहले पद को भाग देंगे या फिर तीसरे पद में आप दूसरे पद को भाग दे सकते हैं। तो दूसरा पद है एक बटे वर्गमूल तीन और हमें भाग देना है इसे वर्गमूल तीन से। तो इसे आप आगे सरल करें तो लिख सकते हैं एक बटे वर्गमूल तीन और गुणा करके इसे एक बटे वर्गमूल तीन लिख सकते हैं। इसका अंश में जो है उसे हर में और हर में जो है उसे अंश में करके गुणा का चिन्ह लगा सकते हैं।
तो इसे जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन बाई थ्री। तो ए का मान मिल चुका है और आर का मान मिल चुका है। एनवा पद गुणोत्तर श्रेणी का T N equal to A into R का पावर एन माइनस वन ये होता है। तो ए का मान आप रख दीजिए वर्गमूल तीन गुना आर का मान है एक बटे तीन और इसका घात है एन माइनस वन। आगे सरल करके लिखना चाहें तो एक का घात एन माइनस वन लिखिए, कुछ भी लिखिए, आपको एक ही मिलेगा। तो और ये वर्गमूल तीन का अंश में गुणा हो जाएगा तो मिल जाएगा वर्गमूल तीन और फिर तीन का घात एन माइनस वन। यहाँ तक ठीक है, ये भी उत्तर है। और यदि आप सरल करना चाहते हैं तो आप आगे तीन का घात एक बटे दो लिख सकते हैं और ये तीन का घात एन माइनस वन है। आधार समान होने पर भाग देने पर घात घटता है, ये आपको पता है। तो तीन का घात एक बटे दो ऋण एन और ये धन एक आ जाएगा। आगे सरल करेंगे तो ये एक बटे दो और एक जोड़ेंगे तो मिल जाएगा तीन बटे दो, तो तीन का घात तीन बटे दो ऋण एन। तो इस तरीके से यह भी उत्तर सही है और यहाँ तक भी आप लिखते हैं, यह भी उत्तर है। चलिए चौथा प्रश्न में दिया गया है श्रेणी दो वर्गमूल दो एक, इसका पदानुपात ज्ञात कीजिए तथा छठवां पद लिखिए। तो यहाँ पर भी जो श्रेणी दी गई है इसका हम पहले प्रथम पद लिख लेते हैं। ए का मान प्रथम पद दो है, पदानुपात दूसरे पद में पहले पद को भाग कर दीजिए, सरल करने पर मिल जाएगा एक बटे वर्गमूल दो। अब छठवां पद ज्ञात करना है तो ये पदानुपात हमने ज्ञात कर लिया, अब हमें छठवां पद ज्ञात करना है। तो आपको पता है कि T N equal to A R का पावर एन माइनस वन ये गुणोत्तर श्रेणी का व्यापक पद होता है। छठवां पद ज्ञात करने के लिए एन के जगह में हम छः लिख देंगे, सिक्स लिख देंगे। तो ये T six equal to A R का पावर सिक्स माइनस वन करेंगे तो मिल जाएगा आपको फाइव। ए इसका मान दो है, आर इसका मान है एक बटे वर्गमूल दो और इसका घात है पाँच। आगे इसे आप सरल करें तो ये दो और वर्गमूल दो, वर्गमूल दो इसका घात दो लिख सकते हैं, फिर वर्गमूल दो इसका घात दो लिख सकते हैं और फिर ये वर्गमूल दो, वर्गमूल दो आधार समान है, गुणा कर रहे हैं दो दो और इसका घात एक है, तो इस तरीके से पाँच को आप लिख सकते हैं। वर्गमूल दो का घात दो, दो आ जाएगा, यहाँ से भी दो आ जाएगा। तो आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा दो गुना ये एक बटे दो और फिर ये भी एक बटे दो और फिर ये एक बटा वर्गमूल दो, ये दो और ये दो कैंसिल हो जाएगा। सॉल्व करने पर मिलेगा एक बटे दो वर्गमूल दो और यही इसका उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है श्रेणी श्रेणी 36 12 4 इस तरीके से पद हैं। इसका अंतिम पद ज्ञात कीजिए जबकि श्रेणी में कुल 11 पद हैं। तो चलिए इसे हल करते हैं। हल करने के लिए हमें जो दिया गया है उसे पहले लिखते हैं। दिया है गुणोत्तर श्रेणी। गुणोत्तर श्रेणी जो दिया ये क्या है? 36 12 4 इत्यादि में कुल 11 पद हैं। अब यहां से हम लिख सकते हैं कि गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद है 36, पदानुपात दूसरे पद में पहले पद को भाग दे दीजिए, बारह बटे छत्तीस, हल करेंगे मिल जाएगा एक बटे तीन। अब हमें कुल ग्यारह पद हैं तो अंतिम पद ज्ञात करना है। इसका मतलब ये कि ग्यारहवां पद आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि टी इलेवन हमें ज्ञात करना है। तो T N equal to A R का पावर एन माइनस वन, ये गुणोत्तर श्रेणी के व्यापक पद होता है। एन के जगह में आप ग्यारह लिखेंगे तो मिल जाएगा T eleven equal to A into R का पावर इलेवन माइनस वन मिलेगा ए आर का पावर टेन। ए का मान है छत्तीस, आर का मान है एक बटे तीन और इसका पूरे का घात है दस। इसे आप सरल करेंगे। अब देखिए ये छत्तीस है, एक बटे तीन का घात दो करेंगे तो मिल जाएगा नौ, मतलब दो घात हमने ले लिया और ये घात आठ, नौ जो है तीन का घात दो है और ये तीन का घात आठ है, जोड़ेंगे तो आपको घात दस मिल जाएगा। तो नौ से इसको भाग देंगे तो आ जाएगा चार, नौ चौक छत्तीस, और आगे सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा चार, नौ चौक छत्तीस और तीन का घात जब आठ को सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा छः हज़ार पाँच सौ इकसठ। तो यही इस गुणोत्तर श्रेणी का अंतिम पद है, ग्यारहवां पद है जो हमें ज्ञात करना था। हमें गुणोत्तर श्रेणी दी गई है और पूछा जा रहा है कि ये कौन सा पद है। तो प्रश्न है कि श्रेणी ऋण एक बटे सत्ताईस, एक बटे नौ, ऋण एक बटे तीन, इसका कौन सा पद सात सौ उनतीस है। तो इस प्रकार के प्रश्न में हम ये मान करके चलेंगे कि माना जो दिया गया संख्या है यह इसका एनवां पद है। दिए गए श्रेणी से हमें प्रथम पद मिल जाएगा, पदानुपात मिल जाएगा और गुणोत्तर श्रेणी के व्यापक पद के सूत्र का उपयोग करके इन प्रश्नों को हम हल करेंगे। तो चलिए जो राशियां दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। तो इस प्रश्न में जो दिया है उसे हम लिख लेते हैं। गुणोत्तर श्रेणी जो दिया गया था इसका प्रथम पद है ऋण एक बटे सत्ताईस।
या फिर हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि जो गुणोत्तर श्रेणी है ये है ऋण एक बटे सत्ताईस, एक बटे नौ और फिर ऋण एक बटे तीन इत्यादि। तो इससे हमको मिल गया प्रथम पद ऋण एक बटे सत्ताईस आर, दूसरे पद में पहले पद को भाग दे दीजिए तो ये मिल जाएगा एक बटे नौ और गुणा का चिन्ह करेंगे तो ये जो हर है वो अंश में चला जाएगा, ये ऋण सत्ताईस बटे एक, हल करेंगे तो मिल जाएगा ऋण तीन। ए का मान मिल गया आपको, आर का मान मिल गया। तो हम यह मान करके चलेंगे कि माना ये जो सात सौ उनतीस है यह दिए गए गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद है। तो ये टी एन इक्वल टू होता है ए आर का पावर एन माइनस वन, गुणोत्तर श्रेणी का व्यापक पद या एनवा पद। ये क्या दिया गया है सात सौ उनतीस, हम इसको मान लेते हैं कि ये, तो इसको हम मान लेते हैं, तो हमने माना है कि ये इसका एनवा पद है, तो ये एनवा पद ये सात सौ उनतीस है। ए का मान रख देते हैं ऋण एक बटे सत्ताईस, आर का मान है ऋण तीन और इसका घात है एन माइनस वन बराबर सात सौ उनतीस। अब ये जो ऋण तीन का घात एन माइनस वन है इसे लेफ्ट में ही रखते हैं और ये ऋण एक बटे सत्ताईस को उधर गुणा कर देते हैं, तो ये सात सौ उनतीस हो गया और ऋण सत्ताईस हो गया। सात सौ उनतीस को आप ऋण तीन का घात छः लिख सकते हैं। चूँकि लेफ्ट साइड में हमें ऋण तीन का घात में संख्या दी गई है, इसलिए राइट हैंड साइड को भी हम तीन के या ऋण तीन के घात के रूप में लिखने की कोशिश करेंगे। तो सात सौ उनतीस को आप ऋण तीन का घात छः लिख सकते हैं और सत्ताईस को आप लिख सकते हैं ऋण तीन का घात तीन, तीन तिया नौ और तिया सत्ताईस। आधार समान है, गुणा करने पर घात जुड़ता है, तो ऋण तीन का घात छः और तीन दोनों को जोड़ेंगे तो मिल जाएगा नौ। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है कि ऋण तीन का घात एन माइनस वन बराबर ऋण तीन का घात नौ। आधार समान है तो घात भी समान होंगे, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा कि n minus one equal to nine और इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा n equal to nine plus one equal to ten. तो ये जो प्रश्न में हमें दिया गया था कि सात सौ उनतीस कौन सा पद ज्ञात करना है, तो ये दिए गए गुणोत्तर श्रेणी का दसवां पद जो है ये सात सौ उनतीस है। तो कुछ ऐसे प्रश्न भी मिलेंगे जहां पर आपको n का मान पूर्णांक संख्या ना मिल करके कोई परिमेय संख्या मिलेगी। तो इस प्रकार के अगर प्रश्न मिलते हैं तो आप यह कहेंगे कि वह दी गई संख्या उस गुणोत्तर श्रेणी का कोई भी पद नहीं है, क्योंकि पद की संख्या हमेशा पूर्णांक में होती है। अगला प्रश्न है एक बटे दो, एक बटे छः, एक बटे अट्ठारह, एक बटे चौवन, इस तरीके से आगे भी पद हैं और अंतिम पद है एक बटे चार हजार तीन सौ चौहत्तर। इसका अंत से चौथा पद हमें ज्ञात करना है।
तो सबसे पहले जो चीज़ें दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। हल जो दिया गया है गुणोत्तर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी क्या है? एक बटे दो, एक बटे छः, एक बटे अट्ठारह, एक बटे चौवन। ये ऐसे करते हुए अंत का पद दिया गया है चार हजार तीन सौ चौहत्तर और पूछा गया कि अंत से चौथा पद ज्ञात करना है। तो यदि हम कुल पदों की संख्या निकाल लें तब हम अंत से चौथा पद ज्ञात कर पाएंगे। तो यहाँ पर ए जो है प्रथम पद ये एक बटे दो है, पदानुपात दूसरे पद में पहले पद को भाग दे दीजिए, एक बटे छः भाग कर रहे हैं एक बटे दो, तो ये मिल जाएगा एक बटे छः गुणित दो बटे एक, हल करेंगे मिल जाएगा एक बटे तीन। अब एनवा पद ज्ञात करने के लिए, अब पदों की संख्या ज्ञात करने के लिए हम मानेंगे कि माना, माना दिए गए गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद एक बटे चार हजार तीन सौ चौहत्तर है। इसका मतलब ये कि इसका जो एनवा पद है, अंतिम पद है, ये एक हजार, ये चार हजार तीन सौ चौहत्तर है। ए का मान आप रख देंगे एक बटे दो, आर का मान है एक बटे तीन, इसका घात है एन माइनस वन, और ये एक बटे में इस संख्या को जिस तरीके से है उस तरीके से हम लिख देंगे। अब ये जो दो है उसको उस तरफ पक्षांतर कर दीजिए, मिल जाएगा एक बटे तीन पूरे का घात एन माइनस वन, और ये दो बटे चार हजार तीन सौ चौहत्तर। इसे आप दो से भाग देंगे तो मिल जाएगा एक बटे दो हजार एक सौ सत्तासी। देखिए दो दूनी चार, फिर दो एकम दो, एक बच गया, दो अट्ठे सोलह, फिर एक बच गया, दो सत्ते चौदह। तो इस तरीके से एक बटे दो हजार एक सौ सत्तासी। अब लेफ्ट साइड में देखिए ये एक बटे तीन के घात के रूप में है, तो ये संख्या को भी हमें एक बटे तीन के घात के रूप में लिखना होगा। तो इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं, एक बटे तीन का घात एन माइनस वन बराबर एक बटे तीन और पूरे का घात सात। आधार समान है तो इसके घात भी समान होंगे, तो इस तरीके से मिल जाएगा n minus one equal to seven और सरल करने पर मिलेगा सेवन प्लस वन एट। तो इस तरीके से हमें इस गुणोत्तर श्रेणी के कुल पदों की संख्या मिल चुकी है जो कि आठ है। अब हम लिखेंगे अंत से चौथा पद या पहले से पांचवा पद। देखिए, कुल मिलाकर के आठ पद हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ऐसे कुल मिलाकर के आठ पद हैं। अंत से चौथा पद मतलब ये एक, दो, तीन, चार, अंत से जो चौथा पद है ये प्रथम या शुरुआत से ये पांचवा पद है। तो इसी को हमने लिखा है कि अंत से चौथा पद या फिर पहले से पांचवा पद। तो पांचवा पद तो टी फाइव लिख सकते हैं, ए आर का पावर फोर, चूंकि गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद होता है, ए आर का पावर एन माइनस वन। अब इसमें मान रख दीजिए, ए का मान है एक बटे दो, आर का मान है एक बटे तीन और इसका घात है चार। सरल करने पर आपको मिल जाएगा एक बटे दो और एक बटे तीन और पूरे का घात है चार, मिल जाएगा एक बटे इक्यासी। सरल करने पर मिलेगा एक बटे एक सौ बैसठ और यही दिए गए प्रश्न का उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अब अगले प्रश्न में दिया गया है, अब अगले प्रश्न में हमें ज्ञात करना है कि x के किस मान के लिए संख्याएं one plus x, five by six plus x और thirteen upon eighteen plus x गुणोत्तर श्रेणी में होंगे। तो आपको यह पता है कि कोई संख्याएं गुणोत्तर श्रेणी में तब होती है जब दो क्रमागत पदों का पदानुपात, जिसे हम आर से प्रदर्शित करते हैं, वह बराबर होता है। तो हम इसे लिख लेते हैं कि संख्याएं one plus x, five by six plus x और thirteen upon eighteen plus x गुणोत्तर श्रेणी में होंगे यदि दूसरे पद को पहले पद से भाग दे दीजिए तो five by six plus x upon one plus x ये बराबर होगा, तीसरे पद को आप दूसरे पद से भाग दे दीजिए तो ये आपका तीसरा पद और ये पहला पद। अब तिर्यक गुणा करके इसको सरल करेंगे तो इस पद का गुणा इस पद के साथ हो जाएगा, तो ये five by six plus x into five by six plus x और फिर ये वन प्लस एक्स ये वाला पद और ये दूसरा पद one by thirteen upon eighteen plus x. तो इस तरीके से हमें अब इसको हल करना है और फिर x का मान ज्ञात करना है। तो गुणा करें तो देखिए कि five by six plus x, five by six plus x दोनों समान पद है। A प्लस बी का whole square equal to A square plus B square plus two A B से आप निकाल सकते हैं, या फिर इस पद का गुणा पूरे पद के साथ कीजिए, फिर योग करके इस पद का गुणा पूरे पद के साथ से कीजिए। तो मैं डायरेक्टली इसको लिख रहा हूँ, पाँच बटे छः का वर्ग करेंगे तो मिल जाएगा पच्चीस बटे छत्तीस ए का वर्ग, फिर ये बी का वर्ग और फिर दो ए बी, तो दो गुणा पाँच बटे छः गुना एक्स। अब इस प्रकार आगे सरल करते हैं, राइट हैंड साइड में एक का गुणा पूरे पद के साथ तो मिल जाएगा तेरह बटे अट्ठारह और फिर ये x, और फिर x का गुणा इस पद के साथ करेंगे तो मिल जाएगा तेरह बटे अट्ठारह एक्स, और इस x का गुणा इस x के साथ करेंगे तो मिल जाएगा x का वर्ग। तो ये x का वर्ग और ये x का वर्ग कैंसिल हो जाएगा दोनों तरफ है। अब x वाला पद ये x वाला पद है और ये दोनों x वाले पद हैं, तो ये संख्या को हम लेफ्ट साइड में ले आते हैं, तो 25 बटे छत्तीस और ऋण तेरह बटे अट्ठारह, इसको हमने पक्षांतर कर लिया और लेफ्ट साइड पे ले आया, और इस पद को भी हम लिख चुके हैं, इस पद को भी लिख चुके हैं। तो ये दो और इसको भाग देंगे तो मिल जाएगा तीन, तो पाँच बटे तीन एक्स, पाँच बटे तीन एक्स बराबर, इसको जब सरल करेंगे तो इसका लघुत्तम समापवर्त आएगा अट्ठारह और यहाँ पर आ जाएगा अट्ठारह धन तेरह और ये x, और ये x तो कैंसिल हो चुका है। अब इसको जब आप सरल करेंगे तो इसका जो लघुत्तम समापवर्त ये मिलेगा छत्तीस, अट्ठारह और छत्तीस का लघुत्तम समापवर्त छत्तीस, छत्तीस को छत्तीस से भाग देंगे मिलेगा एक, और एक को पच्चीस से गुणा करेंगे तो मिल जाएगा पच्चीस। इसी तरीके से छत्तीस को अट्ठारह से भाग देंगे मिलेगा दो, और दो को अंश से गुणा करेंगे तेरह से तो मिल जाएगा तेरह दूनी छब्बीस इक्वल टू, इसको अब जोड़ेंगे तो मिल जाएगा इकतीस एक्स बटे अट्ठारह, और ये जो पाँच बटे तीन एक्स है इसको राइट साइड पक्षांतर कर देते हैं तो ये माइनस साइन के साथ में आ जाएगा, तो इसे आप फाइव एक्स अपॉन थ्री ऐसा भी लिख सकते हैं। अब आगे जब सरल करेंगे तो यहाँ पर भी लघुत्तम समापवर्त मिल जाएगा अट्ठारह और अंश में यहाँ पर इकतीस एक्स माइनस, अब ये जो अट्ठारह है उसको तीन से भाग देंगे तो आएगा छः, और छः को पाँच एक्स से गुणा करेंगे तो मिल जाएगा तीस एक्स। सरल करने पर ये अंश में आ जाएगा ऋण एक बटे छत्तीस और इसको सरल करेंगे तो मिल जाएगा एक्स बटे अट्ठारह। आगे सरल करने पर अट्ठारह एकम अट्ठारह और दो गुणा करेंगे मिलेगा छत्तीस। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है x बराबर ऋण एक बटे दो, और यही वह मान है जो हमें ज्ञात करना था कि x बराबर ऋण एक बटे दो रखने पर ये जो तीन संख्याएं हैं यह गुणोत्तर श्रेणी में होगी। अगर आप इसे क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो x का मान ऋण एक बटे दो इस पद पर रखिए, इस पद पर रखिए और इस पद पर रखिए, और फिर देखिए कि दोनों, इन दोनों पदों से और इन दोनों पदों से जो पदानुपात है आर का मान वह बराबर आ रहा है या नहीं।
अब हम आगे ऐसे प्रश्न करेंगे जिसमें हमें गुणोत्तर श्रेणी के कोई दो पद दिए गए होंगे, जिसमें बताया जाएगा कि ये कौन सा नंबर का पद है और हमें उसका कोई तीसरा पद पूछा जाएगा। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। दिया है, यदि किसी गुणोत्तर श्रेणी का पहला पद 16 तथा पांचवा पद एक बटे सोलह है तो उसका चौथा पद ज्ञात कीजिए। तो पहला पद क्या दिया हुआ है, एक पहला पद दिया हुआ है 16। तो हम लिखेंगे कि आ, माना गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा पदानुपात आर है। अब प्रथम पद दिया गया है 16, तो हम लिखेंगे ए बराबर 16। चौथा पद, पांचवा पद दिया गया है टी फाइव, तो टी फाइव का मतलब पांचवा पद और ये होगा ए आर का घात चार। गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद होता है T N equal to A R का पावर एन माइनस वन, तो पाँच है तो यहाँ पर एक कम होगा चार, और इसका मान है एक बटे सोलह। ए का मान एक बटे सोलह है, यहाँ पर रख देंगे तो मिल जाएगा एक, ये सोलह और आर का घात चार बराबर एक बटे सोलह। सरल करने पर मिलेगा आर का घात चार बराबर एक बटे सोलह गुणित एक बटे सोलह, और इस प्रकार आप इसे लिख सकते हैं एक बटे चार और ये पूरे का घात चार। तो आर का घात चार बराबर एक बटे चार का घात चार है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा आर बराबर एक बटे चार। तो किसी गुणोत्तर श्रेणी को ज्ञात करने के लिए आपको चाहिए प्रथम पद और पदानुपात, ये दो चीज़ें मिल गई है। आप अगला पूछा गया चौथा पद ज्ञात कीजिए, तो टी फोर चौथा पद ए आर का पावर फोर माइनस वन बराबर ए आर का पावर थ्री आपको मिल जाएगा। ए का मान है सोलह, आर का मान है एक बटे चार और इसका घात है तीन, तो सोलह गुना चार गुणित चार और फिर इसको आप लिख सकते हैं एक बटे चार, चार चौक सोलह, ये सोलह और ये सोलह कैंसिल, मिल गया एक बटे चार। तो ये चौथा पद हमें जो ज्ञात करना था ये एक बटे चार है और ये इसका उत्तर। चलिए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ पर दिया गया है उस गुणोत्तर श्रेणी को ज्ञात कीजिए जिसका पांचवा पद 80 तथा आठवां पद 640 है। यहाँ पर भी हमें लिखना होगा कि माना अभिष्ट गुणोत्तर श्रेणी जो हमें ज्ञात करनी है का प्रथम पद ए सार्वानुपात या पदानुपात जिसे कहते हैं, ये आर है। अब क्या दिया हुआ है? पांचवा पद टी फाइव। अब गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद T N equal to A R का पावर एन माइनस वन, उसका उपयोग करेंगे तो ये ए आर का पावर फोर हमें मिलेगा, जो कि है अस्सी। माना कि ये समीकरण एक है। और आठवां पद दिया गया है तो ये आई आर का पावर सेवन हमें मिलेगा इक्वल टू सिक्स फोर्टी, छः सौ चालीस। अब हमें ए का मान ज्ञात करना है और आर का मान ज्ञात करना है, तो समीकरण दो को एक से भाग देंगे तो ए और ए कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से हमें आर का मान मिल जाएगा। तो हम लिखेंगे समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देने पर ए आर का power seven upon A R का पावर फोर बराबर ये सिक्स फोर्टी अपॉन एटी, ए और ए कैंसिल हो जाएगा, आर का पावर सेवन आधार समान होने पर भाग देने पर घात घटता है, तो घात सात है और ये चार है, इसे सरल करेंगे तो मिल जाएगा आठ। तो इस तरीके से आगे आपको मिल रहा है आर का पावर थ्री इक्वल टू आठ को आप लिख सकते हैं दो का घात तीन, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा आर इक्वल टू टू। तो आर का मान हमें दो मिल चुका है, समीकरण एक पर रख देते हैं। तो समीकरण एक से ए आर का पावर आर का पावर फोर है तो इसको टू का पावर फोर लिखेंगे इक्वल टू एटी। सॉल्व करने पर मिलेगा A equal to eighty upon sixteen, तो सोलह पंचे अस्सी, तो यहाँ से मिल जाएगा ए इक्वल टू फाइव। गुणोत्तर श्रेणी का सार्वानुपात या पदानुपात मिल चुका है और प्रथम पद मिल चुका है। गुणोत्तर श्रेणी जो होता है ये होता है A, A R, A R square, A R cube, इस तरीके से आपको आगे पद मिलते हैं। तो इस तरीके से इसका उपयोग करके हम लिख सकते हैं कि अभिष्ट गुणोत्तर श्रेणी जो हमें लिखना था ए, ए का मान है पाँच, ए और आर का गुणा करेंगे मिलेगा दस, दस में फिर से आर का गुणा करेंगे मिलेगा बीस, बीस में फिर से आर का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा चालीस। तो इस तरीके से और आगे पद में लिख सकते हैं अस्सी। ये गुणोत्तर श्रेणी है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है, किसी गुणोत्तर श्रेणी का पांचवा पद तीसरे पद का नौ गुना है, श्रेणी का दूसरा पद छह है, श्रेणी ज्ञात कीजिए। तो इसे हल करने के लिए हमें समीकरण बनाना होगा और जो चीज़ें ज्ञात है उसका हमें उपयोग करना होगा। तो हम लिखेंगे कि माना अभीष्ट गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद ए, सार्वानुपात या पदानुपात आर है। अब प्रश्न में क्या कहा गया है, इस पर ध्यान दीजिए। पांचवा पद, पांचवा पद मतलब टी फाइव, तीसरा पद मतलब टी थ्री, पांचवा पद तीसरे पद का नौ गुना है, तो कौन नौ गुना है? टी फाइव। पांचवा पद तीसरे पद का नौ गुना है। अब पांचवा पद ए आर का पावर फोर होगा, नौ को हम यही लिखेंगे। तीसरा पद ए आर का पावर टू होगा, तो ये ए और ये ए कैंसिल हो गया। आगे आर का पावर फोर है, आर का पावर टू है, इसको पक्षांतर कर देंगे तो मिल जाएगा आर का पावर फोर अपान आर का पावर टू और ये इक्वल टू नाइन है। आधार समान होने पर भाग देने पर घात घटता है, तो चार में दो घटाएंगे मिल जाएगा दो, आर का घात दो, और नौ को आप लिख सकते हैं प्लस माइनस थ्री इसका पावर टू, तो प्लस थ्री का भी स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा नाइन, माइनस थ्री का भी स्क्वायर करेंगे मिल जाएगा नाइन। तो इस तरीके से आगे हम लिख सकते हैं कि r equal to plus minus three. और आगे दिया गया था कि श्रेणी का दूसरा पद छः है, तो टी टू बराबर ए आर बराबर छः। तो यहाँ पर आप मान रखेंगे तो ए बराबर मिल जाएगा छः बटे आर, तो इसका मतलब ये छः बटे प्लस माइनस थ्री। सॉल्व करने पर एक बार आप प्लस वैल्यू रखेंगे, दूसरी बार आप माइनस वैल्यू रखेंगे, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा a equal to plus two और फिर माइनस टू, या फिर इसे आप लिख सकते हैं a equal to plus minus two. तो आर का मान मिल गया और ए का मान मिल गया। आगे हम गुणोत्तर श्रेणी लिख सकते हैं। तो अतः अभीष्ट गुणोत्तर श्रेणी जो हमें चाहिए है ये क्या मिलेगा, दो छः अट्ठारह, इस तरीके से पद मिलेगा। ए जब पहले धनात्मक मान लेंगे तो मिल जाएगा दो, दो और तीन का गुणा करेंगे मिलेगा छः, छः में फिर तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा अट्ठारह, इस तरीके से। यदि आप प्लस और माइनस का ऐसा कंसीडर करते हैं तो यदि पहला पद ऋणात्मक मिलेगा तो दूसरा पद धनात्मक होगा, फिर तीसरा पद ऋणात्मक होगा, अगला पद धनात्मक होगा। तो इस तरीके से जो हमें गुणोत्तर श्रेणी चाहिए थी वह यही गुणोत्तर श्रेणी है।